Hello and welcome my dear soul family. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों में खुश होंगे और अपनों के साथ सुरक्षित होंगे। आज की रीडिंग में हम देखने वाले हैं आपके पर्सन का अगला एक्शन कब होने वाला है, कब तक लेंगे वो एक्शन, कब करेंगे आपको मैसेज या कॉल, या फिर ये मान लीजिए हम ये भी देखने की कोशिश करेंगे कि इस वक्त उनके दिमाग में क्या चल रहा है, आपके लिए वो क्या सोच रहे हैं। आइए शुरू करते हैं आज की रीडिंग लेके एंजल्स का नाम। सबसे पहले एंजल्स को thank you बोलेंगे और कार्ड्स को शफल करेंगे। जब तक हम कार्ड शफल करें प्लीज़ अपने पार्ट पार्टनर का नाम लेते रहिए। ओके, कार्ड आ गया है रोमांस। ओके, यहाँ पे आ गया है नो नीड टू वरी। यहाँ पे कार्ड आ गया है abundance, there is something better, ask your angels. ऐसा लग रहा है कि आप काफ़ी टाइम से किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं और इंतज़ार करते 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 आपके पेशेंस ने बिल्कुल ही जवाब दे दिया है। मुझे ऐसा लगता है कि इतना जो है आपने वेट किया है, इतनी जो आपने डेडिकेशन दिखाई है, फाइनली आपके मन में आया है क्यों ना हम डिवाइन को सरेंडर कर दे, डिवाइन से आंसर मांगने की कोशिश करें, क्योंकि जब डिवाइन टाइमिंग सही होती है आपकी लाइफ में ना चाहते हुए भी बाकी सारी चीज़ें होने लगती है और जब आप कोशिश कर रहे हो तब भी बहुत सारी चीज़ें जो है रुक जाती है। इसीलिए यहाँ पे कार्ड आया है आस्क your angel, जो आप अभी करते हुए नज़र आ रहे हैं। मुझे ऐसा लगता है कि आपने पिछले कुछ टाइम में बहुत सारी दिक्कतों का सामना किया है, जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा परेशान भी दिख रहे हैं। आपके अंदर बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस की कमी भी आ गई थी। अपनी समस्याओं से जूझते जूझते आपके अंदर एक एक बहुत ना एक जकड़न सी आ गई थी, अब मैं कुछ भी कर लूँ मेरा तो कुछ अच्छा हो ही नहीं सकता क्योंकि मेरा कुछ ठीक होता ही नहीं है। तो इस वजह से आपके मन में बहुत सारी चीज़ें आ गई थी। आपने एकदम से बादलों से घिर गए थे, जिसमें बहुत सारी चीज़ों को लेकर आपको परेशानी हो रही थी, डाउट्स थे और बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी जो आपको समझ भी नहीं आती थी। ठीक है, तो यहाँ पे आपने फाइनली अपने आप को सरेंडर कर दिया है। अब आप अपनी लाइफ को कंट्रोल करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, जैसा है वैसा चलने देते हैं और हर चीज़ में ब्लेसिंग की तरह ही लेते हैं। There is something better, abundance, no need to worry और रोमांस। देख लीजिए यहाँ पे चार कार्ड आ गए हैं, जिसका मतलब ये है कि आपके पर्सन जो है ना, आप कुछ भी कर लीजिए, आप कितना भी दूर चले जाइए, आप दोनों के बीच में कितनी भी लड़ाई हो जाए, इस लाइफ टाइम में आपके जो पर्सन है ना और आप जो हैं कभी भी चाह कर भी हमेशा के लिए अलग नहीं होंगे। जी हाँ, कभी ना कभी कैसे ना कैसे उनको आपकी याद आती रहेगी, वो आपको हमेशा याद करते हुए नज़र तो आ ही रहे हैं। और जो जो लोग रिकन्सिलिएशन के लिए वेट कर रहे हैं उनके लिए मैं बता दूं, ये कनेक्शन जो है वो सोल लेवल पे है, स्पिरिचुअल लेवल पे है। इसका मतलब ये है कि आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। वो अगर किसी और से शादी कर भी लेते हैं, अगर वो आपसे अलग हो भी जाते हैं, लेकिन कहते नहीं है दिल में कोई कोई ऐसे इंसान होते हैं कि अपने दिल में आपको बसा के रख लेते हैं और वो कभी भी वहाँ से आपको निकालते नहीं हैं। कुछ ऐसी ही हालत है इस पर्सन की, ठीक है। इनकी तरफ से मैसेज आ रहा है, नो नीड टू वरी, कि तुम्हें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि कितना कुछ भी हमारे बीच में आ जाए, स्टिल हमारे बीच में एक कनेक्शन रहेगा, स्टिल हमारे बीच में चीज़ें ऐसी रहेंगी। और जब जब उनका नाम आएगा, चाहे कितनी भी लड़ाई हो जाए, चाहे कितनी भी आप दोनों के बीच में मनमुटाव हो जाए, जब जब उनका नाम आएगा तब तब क्या होगा कि आप दोनों के बीच में ना वो स्पार्क रहेगा, वो सारी मेमोरीज ज़िंदा रहेंगी और उसी के थ्रू आप दोनों जो है कनेक्टेड रहेंगे। क्योंकि यहाँ पे कार्ड आ गया रोमांस। देख लीजिए कैसे उनके दिल दिमाग पे हमेशा आप ही का असर छाया रहता है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि इस वक्त जिस वक्त आप वीडियो देख रहे हैं, इस वक्त भी कहीं ना कहीं उनके मन में आप ही के बारे में ख्याल चल रहे हैं, इसीलिए मेरे मन में आया कि मैं करंट रीडिंग कर देती हूँ, ठीक है। अब यह है abundance, there is something better. देखिए आप दोनों का सेपरेशन तो हो गया, ठीक है, लेकिन सेपरेशन के बाद जो रीयूनियन होने वाला है, रीयूनियन तो पक्का होने वाला है क्योंकि आप दोनों का मिलना तो तय है। और मुझे ऐसा लग रहा है क्योंकि divine timing is at work, इसीलिए बहुत सारी अबंडेंस भी आने वाली है आप दोनों के रास्ते में। आप दोनों को अलग ही इसलिए किया गया था कि ताकि आप दोनों को सेपरेट लाइफ लेसन्स मिल पाए, वो अपनी गलतियों पे सुधार कर पाएँ, अपने अंदर कुछ चेंजेस ला पाएँ, आप अपनी गलतियों को सुधार कर अपने अंदर कुछ चेंजेस ला पाए। इसीलिए आप दोनों को अलग किया गया। जब तक आपके लाइफ लेसन एक दूसरे को मिल नहीं जाएंगे तब तक आप एक होने की सोच भी नहीं सकते। तो बहुत जल्दी मुझे ऐसा लग रहा है there is something better. इसका मतलब ये है कि जब आप दोनों मिलेंगे तो कुछ तो अलग सी चीज़ होने वाली है। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे कि आप दोनों की बात जो है इतनी आगे बढ़ गई थी कि आप दोनों शादी तक भी पहुंच गए थे, या फिर ये मान लीजिए कि आपके घर वालों को पता लग ही गया था, लेकिन उन्हीं की नारजामंदी की वजह से आप दोनों का जो है सेपरेशन हो गया, या फिर उन्होंने भड़का दिया, या फिर कुछ तो ऐसा कॉन्फ्लिक्ट हुआ है जिसमें मुझे ऐसा लग रहा है कि थर्ड पार्टी भी इन्वॉल्व है।
और उन्होंने ही कहीं ना कहीं ये सारा का सारा काला जादू चलाया है आपके पर्सन के ऊपर, ताकि आप दोनों जो है एक ना हो पाएँ और आप दोनों के बीच में जो है मनमुटाव आ जाए। और ये सब तभी हुआ जब आप दोनों की बातें थोड़ी सी कम हो रही थी, क्योंकि देखिए वार तो तभी किया जाता है जब लोहा बहुत ज़्यादा गर्म हो। तो इसी वजह से मुझे यहाँ पे लग रहा है कि जो भी चीज़ें हुई ना, आपके पर्सन को कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी के बारे में अभी अंदाज़ा है कि क्या हो रहा है, क्या करने की कोशिश कर रही है वो थर्ड पार्टी, मेल हो फीमेल हो, या फिर उनकी खुद के थॉट प्रोसेस हो, या फिर ऐसे हो सकता है कि आपके जो पर्सन है ना वो बहुत ज़्यादा दूसरों की बातों में आ जाते हो, जिसकी वजह से ना ना चाहते हुए भी अपने लाइफ के डिसीजन दूसरों के कहने पे लेते हो, जिसकी वजह से बातें बहुत ज़्यादा गड़बड़ कर देते हों, लोगों को हर्ट कर देते हों। ये सारी चीज़ें जो हैं मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन अभी इस वक्त सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा गहरी सोच में है। आपका रीयूनियन कब होने वाला है? अगर हम ध्यान से देखें कुछ प्रोमिनेंट नंबर्स मेरे सामने आ रहे हैं, जिसका है सेवन थ्री फाइव इलेवन, ठीक है। हो सकता है ये नंबर आपके लिए बहुत ज़्यादा ख़ास हो स्पिरिचुअली, मुझे ज़रूर बताइएगा। इनकी रिपीटेटिव नंबर्स आपको आजकल में दिख रहे हो, बहुत ज़्यादा सिंक्रोनिसिटीज़ दिख रही हो। दूसरी बात ये है कि एंजल नंबर या सिंबल्स का दिखना, इसका मतलब lots of abundance coming into your way. जिस चीज़ के लिए आप परेशान हो रहे थे, जिस चीज़ को आप बहुत टाइम से मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे थे, जैसे कि आपके पर्सन का नेक्स्ट एक्शन, इस बार आपके पर्सन जो है बहुत सारे लेसन्स को लेकर अपने साथ आ रहे हैं। इसका मतलब ये है कि पहले से ज़्यादा मैच्योरिटी होगी उनमें, पहले से ज़्यादा समझाने की शक्ति होगी। वो आपसे माफ़ी भी मांगेंगे, अपना दिल का हाल भी बताएंगे और बहुत सारी चीज़ें जो हैं जो आपके मन में डाउट्स है उसको क्लैरिफाई भी करेंगे। और भी बहुत सारी चीज़ें जो आप उस वक्त जानना चाहते थे कि आखिर कौन-कौन शामिल थे आप दोनों को अलग करने में, आप दोनों का रिश्ता जो है तोड़ने में। एक चीज़ और मैं देख रही हूँ, आपके पर्सन ना यहाँ पे हो सकता है कि आपको मैसेज के थ्रू कांटेक्ट करने की कोशिश करे, क्योंकि कॉल करते हुए या फिर एकदम से बात करते हुए तो वो मुझे नहीं लग रहे हैं। ओके, थोड़ी और कंफर्मेशन ले लेते हैं क्या होने वाला है आगे। The situation will improve. देख लीजिए, कुछ भी कर लीजिए, सिचुएशन ठीक होनी ही है। इम्प्रूव का मतलब समझ रहे हैं, पहले की तरह नहीं रहेगी, पहले से ज़्यादा अच्छी होगी है। फॉरगिवनेस, देख लीजिए किस तरीके से यहाँ पे कार्ड आ गया है कि आपके पर्सन चाहते हैं आपसे माफ़ी, आपके पर्सन चाहते हैं कि आप उनकी गलतियों की सज़ा उनको दें ताकि आप माफ़ करें, ताकि आप दोनों जो है एक नई दिशा में एक नई शुरुआत कर सकें। क्योंकि आपके पर्सन के मन में जब घर बसाने की बात आती है ना, तो आपके अलावा किसी का भी चेहरा इनको नहीं नज़र आता। An year from now, oh my god, विद इन दिस ईयर, या हो सकता है कि अगला साल आपका रियूनियन का साल हो। मुझे तो मोस्ट प्रोबेबली बहुत सारे लोगों के लिए ये 2021 दिख रहा है, लेकिन एन ईयर फ्रॉम नाउ मतलब विद इन दिस पीरियड आप दोनों के बीच में कुछ भी ऐसा हो सकता है जहाँ पे आपका रिश्ता जो है पक्का हो सकता है। या फिर देख लीजिए बहुत ध्यान से, यहाँ पे रीयूनियन का कार्ड है, यहाँ पे बहुत सारे लोग इकट्ठे होकर किसी चीज़ के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं और वो जो डिस्कशन हो रही है उससे जो रिज़ल्ट आने वाला है वो बहुत ज़्यादा खुशनुमा है। इसका मतलब ये हो सकता है आप दोनों की शादी की बात, क्योंकि ये आपके पर्सन की तरफ से ही होती हुई नज़र आ रही है, क्योंकि आपके पर्सन के मन में आपको लेके बहुत ज़्यादा सीरियसनेस है और आपके साथ वो एक बंधन में बंधना चाह रहे हैं। यहाँ पे रिकवरी, जो भी चीज़ खो दी, जो आंसू थे, जो दर्द दिया, जो सारी पेन थी, वो सारी जो पास्ट की मेमोरी थी, जो ब्रोकन पीसेस थे, उससे आप दोनों की रिकवरी होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब एक बार रिकवरी होगी, जब आप एक दूसरे को हील कर लेंगे, देखिए मुझे नहीं लगता आपको एक दूसरे को हील करना चाहिए, आपको इंडिविजुअली खुद को हील करना चाहिए, अपने लेसन्स लेने चाहिए, तब दूसरे के पास जा, जाना चाहिए, क्योंकि अगर दोनों ही टूटे हुए होंगे तो दोनों क्या एक दूसरे को हील करेंगे। डोंट स्टॉप, ओके, यहाँ पे कार्ड आ गया है डोंट स्टॉप, जिसका मतलब ये है कि अगर आप अपने करियर वाइज फाइनेंशियली आगे बढ़ने की कोशिश करें तो आपको किसी भी हालत में रुकना नहीं है। यहाँ पे ये चीज़ भी समझ आ रही है मुझे कि आपकी लाइफ में बहुत सारे ऑब्स्टेकल्स आने वाले हैं, बहुत सारी रुकावटें आएंगी, लेकिन उन सारे ऑब्स्टेकल्स को पार अगर आप कर लेंगे, वो ऑब्स्टेकल्स जानबूझ के यहाँ पे डाली जा रही है, इसका मतलब वो देखना चाहते हैं, डिवाइन एंजल्स देखना चाहते हैं कि क्या आप वर्दी हैं उस चीज़ को पाने के लिए जिसको आप बहुत टाइम से पाने की कोशिश कर रहे हैं, उसको चेज़ करें, उसके लिए काम कर रहे हैं, दिन रात काम कर रहे हैं। तो इसीलिए मैं यही बोलना चाहूँगी कि आप लगे रहिए, आप स्टॉप मत होइए, क्योंकि इस बार आपके लिए बहुत ज़्यादा लकी चांस है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि जो भी आप चाहते हैं वो आपके कदमों में आपको मिल जाए, लेकिन उसके लिए आपको हार्ड वर्क करना है और बिल्कुल भी रुकना नहीं है। ये थी आज की रीडिंग। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक न्यू रीडिंग आ गई है, जल्दी से जाके उसको देख लीजिएगा। कुछ भी करके किसी भी हालत में उसको मिस नहीं करना है। ये रीडिंग कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं आऊँगी आपके लिए एक बहुत ब्रांड न्यू रीडिंग लेकर आप ही की फेवरेट टॉपिक पे। तब तक के लिए बोलूँगी जल्दी से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है उस पर क्लिक करके वीडियो देख लीजिए। God bless you and love you all.